नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। बड़ी खबर आ रही है उत्तर प्रदेश से। बता दें, यूपी के गाजियाबाद में टाटा स्टील के एक सीनियर अधिकारी की चाकू से हत्या कर दी गई। इस वारदात का अंजाम शालीमार गार्डन स्थित खेतान पब्लिक स्कूल के पास दिया गया। हत्या की ये वारदात Tata Steel Authority of India के नेशनल बिजनेस हेड विनय त्यागी की है। बता दें कि वो दिल्ली में पोस्टेड थे। साहिबाबाद के राजेंद्र नगर में उनका परिवार रहता था। विनय त्यागी का एक महीने पहले कोलकाता से दिल्ली ट्रांसफर हुआ था। बीते देर रात इस घटना को अंजाम दिया गया है। खेतान पब्लिक स्कूल के पास रात लगभग तीन बजे गली में विनय त्यागी घायल अवस्था में मिले थे। परिवार के लोगों ने उन्हें आनन फानन में नरेंद्र मोहन अस्पताल में भर्ती कराया गया। अस्पताल में इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। पुलिस ने मामला सामने आने के बाद जांच शुरू कर दी है। विनय त्यागी टाटा स्टील में उच्च पद पर काम कर रहे थे। जांच के दौरान जानकारी सामने आई है कि विनय अक्सर मेट्रो से ही ऑफिस आते जाते थे। उन्होंने शुक्रवार की रात लगभग 11 बजे अपना लोकेशन शेयर किया। वो आमतौर पर 10 बजे तक घर लौट आते थे। शुक्रवार की रात देर हुई तो परिवार के लोगों की चिंता बढ़ने लगी। उन्होंने विनय त्यागी की तलाश करनी शुरू कर दी। इस दौरान शालीमार गार्डन स्थित खेतान पब्लिक स्कूल के पास गली में वो घायल अवस्था में मिले। विनय की स्थिति को देखकर लोग घबरा गए। उन्होंने फौरन विनय को उठाया और नरेंद्र मोहन अस्पताल लेकर पहुंचे। पूरी घटना की जानकारी साहिबाबाद पुलिस को दी गई। मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी। पुलिस ने घटनास्थल का मुआयना किया। वहीं नरेंद्र मोहन अस्पताल में इलाज के दौरान विनय त्यागी की मौत हो गई। परिजनों में शोक का माहौल है। बता दें कि पुलिस ने सीसीटीवी और मैनुअल सर्विलांस के जरिए घटना की जांच शुरू कर दी है। संबंधित जांच अधिकारी का कहना है कि प्रथम दृष्टया ये लूटपाट के मकसद से हत्या की घटना लगती है। जांच जारी है, जल्द ही मामले का पर्दाफाश भी हो जाएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।